अरे अपसा मूर्ता शिवय जन्ती सा मूर्ते एक संगला मूर्ते शिवय जन्ती सा मूर्ते और उनका जो हिंदुत्व है वो हमारा हिंदुत्व नहीं है वो हमें मंजूर नहीं है मैं खुले आम कहता हूं ताकि आज बड़ा अच्छा दिन है तो क्यों तो शिवसेना का नाम और चिन्ना हमें आपने साथ जो गुलाम आये उनको दे दिया, तो व्यक्ति वाले बहुत अच्छा मोगायम बहुत खूश हुआ, मैं स्पीटा और इल सर्व उपस्तित मानने वर, और जमले ले बांदवानो भगिने नन मातानो, बहुत दिनों के बाद जरह हिंदी की प्रैक अच्कुल तो देखी हुई है, पता चला चंद्रेकंजी है, आने ते युड़ा से टिमंटला कारण माला आज सुदा चंद्रेकंजी आठो दे दाड़ी वाले, मतलब आप सोचे कि इतने सालों के बाद हम मिल रहे हैं, अभी आभी तो लगातर मिल रहे हैं, लेकिन इतने सा अब भी बहुत सालों के बाद घर आए, राजिर जी पंटर से सगड़े, पहले तो घर पर आना जाना था, बीज में पता नहीं क्यों क्या हुआ, आना ही बंद कर दिया, और अभी आपने जो बात कही, कि आने वाले सरकार में हमें भी कुछ चाहिए, और आप साथ में रहें जिश्की थी, घनश्याम जी थे, अभी चंद्रेखान जी उस वक्त आते थे जरूर, राजय सभा के मेंबर ने, चंद्रेखान जी रमी जी आप आते थे जरूर, लेकिन शिवसेन हमें नहीं आते थे, घर जरूर आते थे, अभी तो खेर अपना गडबंदन ही हुआ है, महा तब मैंने सोचा नहीं कि, अरे अपसा मूरता शिवसेन्ति सा मूरत है, एक सांगला मूरत है, शिवसेन्ति सा मूरत है, आईनि हीतर गोश्प सकते कि, चत्रपति शिवा जी महाराज जी का राज्या विशेख करने के लिए काशि से गागा बटाए थे, तो अपना रिष्ट बीच में अपना रिजल्ट सुनवा देगी, ठीक है कल उन्होंने मेरा धनुश्यबांड छीन लिया, आप खुद प्रभू राम चंदर मेरे साथ आ गए, आप ही नहीं दिये है, तो ऐसे होता रहता है, संजुक की बात है या पता नहीं इसके पीछे क्या राज है, लेकिन होत होता है, कभी-कभी ऐसी बाते होती है, और मैंने तो कल रस्ते पर उतर कर चुनोती दी है, जिन लोगों ने मेरा पार्टी का नाम और धनुश्यबांड छीन लिया है, उनको मैंने चुनोती दी है कि अगर आप मर्ध हो, आप में हिम्मत हो है, तो आप मेरा चुराया हुआ धनुश्यबांड लेकर मेरे सामने आई है, मैं मेरी मशाल लेकर सामने आता हूँ, देखेंगे क्या होता है, एक बात जरूर कि पिछले 25-30 साल से भी ज़्यादा हम और आप एक दुसरे के विरोधी थी, कॉंग्रेस और रश्रवादी और शिवसेना, उत्तर भरत्य और मार हम तो हिंदुत्व ओजी थे, आज भी मैं कहता हूँ, मैं हिंदुत्व का भी छोड़ा नहीं है, और नहीं छोड़ूंगा, मैंने तो भाजब को छोड़ा है, हिंदुत्व का नहीं छोड़ा है, भाजब मतलब हिंदुत्व नहीं है, और उनका जो हिंदुत्व है, वो हमा हुआ है हमारा जो हिंधुत वह क्या है वो कह से कि आपस में लड़ाई लड़ाओ हाई परिवार में चला करो औरसां सत्त हासिल करो कल कोई आया था पुना में कहते हैं, उन्होंने पूछा क्या कैसे चल रहे है महारश्रमें, तो कहा कि आज बड़ा अच्छा दिन है, तो क्यों, तो शिवसेना का नाम और चिन्न, हमें आपने साथ जो गुलाम आये हैं, उनको दे दिया, तो व्यक्ति वाले बहुत अच्छा मोगाइमबो कि देश में एक दुसरे के साथ लड़ाई हो जाए, लोग आपस में लड़ते रहे, और वो लड़ाई में वैस्ट रहेंगे, तो मैं राज करूंगा, यही तो है, आज के मोगाइमबो यही तो है, वो भले हिंदू है, लड़ो हमारे साथ है, वो हिंदू हो, या कोई हो, उ जाने सभा करते हो मुझे तो लोगों के सामने आना है लोगों के बीच में आना है और कुछ ना है बताओ मैंने क्या गल्ति की है दाए साल मैं मुख्यमंत्री था, कहा मैंने भेद किया है, अपस में लड़ाई कभी मैंने करवाई है, कभी शिवसेना ने अपस में लड़ाई लगाई किये, कभी नहीं, दुख इस बात का होता है कि 92-93 की जो आपने जिकर किया, तो यही तो मेरे शिवसेनिक है, आज अनिल वाईकर है, विनाहिजे, रोतुयता ही बसलेते हैं सबते हैं, रमेश रोता है, भाव करवा करें, इकड़बन कहीं लोगास्ति, यह तो हमारे सहीनिक है, जिन्होंने मुंबई को बचाया था, और आज जो हिंदूतों की बात कर रहे हैं, वो उस वक्त कहां थे, आड्रेस न पन इसका सिना, उस वक्त हो पसिनाही पसिनाह हुआ था, तो उस वक्त जिनोंने मुंबई बचाई, उन Hillaryables अब अभी गुनेगार मान रहे हो, और मैं कांग्रेस से साथ गया, मैं नहीं गया, भाजब ने मुझे भतेल आए, और ये बात मैं दोहरा नहीं इसलिए चाहता हूँ ताकि गलत पहिमी आपके मन में ना रहे 2014 में मैंने नहीं यूती तोड़ी थी भाजप नहीं यूती तोड़ी थी और तब भी मैं हिंदु ही था ना आज भी हिंदु हूँ उस वक्त आपने यूती तोड़ी थी बाद में जब आपको पता चला जरूरत पड़ी कि अरे शिवसना तो साथ में लगेगी क्योंकि उस वक्त लास्ट मुमेंट चंद्रकान जी मतलब चुनाओ वो जो नामांकन पत्र दाखिल करने की डेट रहती है उसके एक दिन पहले उन्होंने यूती तोड़ी बड़ी मुश्किल थी क्योंकि 288 जगह पर मैं कैंडिडिट कहां से लाओ तो भी हम लड़े अकेले लड़े तो 63 आये थे हम लगे बीजेपी को ऐसे लगा था कि वाकेली की जोर पर सत्ता समा लेगी नहीं समल सके हमारी मनत लेनी पड़ी उसके बाद अमिज शाह घर पर आये थे और यह तो मैंने जब दसरा की रैली हुई थे अभी की शिवाजी पार्क तो मैंने मेरे माह और पिता जी की कसम खाकर शपत लेकर कहा था कि यह बात सच है उन्होंने मुझे एक वचन दिया था और वो इसलिए मैंने मांग की थी प्योंकि मैंने मेरे पिता जी को याने बाना साब को आखरी दिनों में वचन दिया कि दिया था कि मैं एक नएक दिन आपका शिवसेनिक मुख्यमंद्री करके दिखाऊंगा वो अचन आज भी मैं रखाय है तो उस वक्त अमिज जी ने का ठीक है और बान में ठीक है के बाद जो कुछ हुआ आप देख रहे हैं और उस वक्त अगर मैं आज जैसे हमारे कुछ लोग गले में पट्टा बान कर गए है उनके पास तो यह तो मेरे पिता जी ने कभी सिखाया नहीं किसी की गुलामी करो मेरे पिता जी ने शिखाया अन्या के साथ लड़ाई करो मैं तो लड़ने वाले पि इन श्रीर लेनी पड़ीगी और उस वक्त तो ये कहां गया था कि आप चुनकर आए हो घ्यान में रोखो Moodi jī का चेरा आपने इस्तेमाल किया है। उस वक्त युदि ती गड़मंदन था हां हमारे वो पोश्टर पे मोदी जी का चेहरा था, उनके पुष्टर पे हिंदुरोदे समराट बाला साब का चेहरा था, और एक जमाना था ना, कल मैंने कहा, कि एक जमाना जरूर था, कि मीटिंग में, मोदी जी की मीटिंग में, पब्लीक, मोदी जी के नकाब मास्क पहिंतर आते थे, लेकिन अब दिन बदली होगे, अब मोदी जी को बाला सब का नकाप पेंचर महारश्रों में आना पड़ता है और यह कैसी गंदी हर्कत कर रहे है क्या आपको पसंद है, जो भी चल रहा है आपको पसंद है, क्या यह प्रजा तंत्र है, अरे लड़ना है, तुमायदान में, लड़ना आपको जो कुछ कहना है कहओ, हमें कुछ कहना है कहेंगे, और जो जनता है, वो निरीने करे जो सबसे उपर की अडालत है, बड़ी अडालत है वो जनता, उनको फैसना करने दो, यह तो लोक तंत्र है लेकिन इनको लोग तंत्र मुंजूर नहीं है सब जो एजन्सीन्स है वो भेडियों के तरह से अपने उपर छोड़ते मैं कुट्टा इसले नहीं कहता कुट्टा मुझे बहुत प्यार है कुट्टा इमानी रहता है वफादार होता है बेडिया का मतलब मानते है लांगा वरोध ना जरह हंदी सीख रहो हुँ मैं लांगा लांगा इसले तो लांगा लांगा तोस्तो और लबाद लांगा डोंग करते वो पढ़े चोड़ना है इंकम टेस्क को छोड़ो इसको छोड़ो इसको छोड़ो सबको डराने के बाद मैं सबके साथ अकेला लड़ रहा हूँ अगेला क्या आपके बेडिये तो पहले आए आए न उनके आदर पर आप लड़ रहे है और एक उमीद थी जरूर थी एक सपना था जरूर था देश को एक मजबुत देश बनाना अपना सपना था था वो आज भी है क्योंकि जिनको हमने एक सपना देखकर वहां बिठाया वो खुद बल्वान हो गए लेकिन देश कमजोर हो रहा है देश कमजोर हो रहा है मेरा करतावे सिर्क मुंबई बचाना इ इतना ही नहीं है, मेरा करता हुए है, मेरा मतलब हम सबता देश को बचाना है। और आज अगर हम जागेंगी नहीं, मेरे पिता जी ये बात तो प्रमोद महाजीन जी ने मीटिंग में कही थी, भाशन में कही थी, राजीन जी तेवा तुम्हीं भाजयपा दस्नारा, सुबत होते ही, बरौन ना, प्रमोद जी घरी आईचे, कुप चर्चाव आईचे, गोफ आपको ये इतना, ये इतना, लेकिन चत्रंज में भी कुछ नियम होते है, गोडा कैसा चलना चाहिए, हाती कैसे जाना चाहिए, उंट कैसे चाहिए, या तो कोई भी कैसे भी चलता है, तो प्रमोद जी ने कहा था, और ये सच है, वो जमाना था, वो सब अपने हिंदू लो पोसीबल, उत्तर भारतिया अलग है, बाराठीया अलग है, डक्षिन भारतिया अलग है, बीच में पंजाबी है, बेंगॉली है, तो इन देख तो क्या होता है कि नि देख, वो दिन तो आ गया, हिंदू हिंदू बनकर वोट करने लेगे, अभी हिंदू उठ गये, जाग ग तो पंचे थोना जो निन से जाग गए हैं उनके आँखों में धूल फेकने का काम चल रहा है तो मतलब हिंदूों को ऐसे महसूस होना चाहिए कि अरे क्या हो रहा है बीच में तो और एक मज़ेदार बात हुई मुंबई में एक मोर्चा निकला था हिंदू जन आक्रोश हिंदू आक्रोश मोर्चा हिंदू आक्रोश कि आपको और डूर अदमी दे участक्री आठ सल से तो अब हिंदू आख्रोश कर रहे हैं यह कौन सा हिंदू आखतो यह और कॉंग्रेस का जब राज ही तो आपको पता एक नारा लगाए जाता था इसलाम खत्रे में है अब नारा बदली हो गया अब हिंदू खत्रे में है तो किसका राज अच्छा था ने अभी सारे मुस्लिम भाई वे साथ में आ रहे इसलिए ऐसे नहीं कहता कि वह खत्रे में आना चाहिए आपका और हमारा कोई जगड़ा है नहीं ना उत्तर भारतियों स है ना मुस्लिम लोगों से जो भी इस देश को अपना देश मानता है अपनी मात्रु भूमी मानता है और जैसे आपने कहा कि उत्तर प्रदेश तो आपकी मात्रु भूमी ये कर्म भूमी आपको आधर दिया है तो इस देश के प्रतिया आपका एक कर्तवय बनता है तो यही ह कि इस देश को अपने मात्रूब हमी मात्रूब हमी मानने वाला हर कोई वह हमारा प्रूब